नमस्कार दोस्तों, मैं किस्साबाज़ वाला लेकर आया हूँ विश्वविख्यात लेखकों की कहानियों का गुच्छा। दोस्तों, अगर हमारी कहानी आपको पसंद आए तो इसे लाइक, Subscribe और शेयर ज़रूर करें। तो आइए बिना देर किए शुरू करते हैं आज की कहानी। कहानी का शीर्षक है aakhiri darwaza। इसे लिखा है yashpal jain ने। एक फ़कीर था, वह भीख मांगकर अपनी गुजर बसर किया करता था। भीख मांगते मांगते वह बूढ़ा हो गया, उसे आंखों से कम दिखने लगा। एक दिन भीख मांगते हुए वह एक जगह पहुंचा और आवाज़ लगाई। किसी ने कहा, आगे बढ़ो, यह ऐसे आदमी का घर नहीं है जो तुम्हें कुछ दे सके। फ़कीर ने पूछा, भैया आखिर इस घर का मालिक कौन है जो किसी को कुछ नहीं देता? उस आदमी ने कहा, अरे पागल, तू इतना भी नहीं जानता कि यह मस्जिद है, इस घर का मालिक खुद अल्लाह है। फ़कीर के भीतर से तभी कोई बोल उठा, यह लो आखिरी दरवाज़ा आ गया, इससे आगे अब और कोई दरवाज़ा कहाँ है? इतना सुनकर फ़कीर ने कहा, अब मैं यहाँ से खाली हाथ नहीं लौटूंगा। जो यहाँ से खाली हाथ लौट गए उनके भरे हाथों की भी क्या कीमत है। फ़कीर वहीं रुक गया और फिर कभी नहीं गया। कुछ समय बाद जब उस बूढ़े फ़कीर का अंतिम क्षण आया तो लोगों ने देखा वह उस समय भी मस्ती से नाच रहा था। धन्यवाद।